Hello everyone, welcome in Dear Sister channel. आज मैं आपके साथ A greedy dog की स्टोरी शेयर कर रही हूँ। अगर आप अपनी English को इम्प्रूव करना चाहते हैं और चाहते हैं कि आपके अंदर English के प्रति एक कॉन्फिडेंस बिल्ड हो, तो आप छोटी-छोटी स्टोरीज़ पढ़ा करें, छोटी-छोटी कहानी को पढ़ा करें, समझा करें कि कौन सा टेंस है यहाँ पे, कौन सी फॉर्म वर्ब की इस्तेमाल हो रही है, क्योंकि टेंसेस और फॉर्म में हम लोग उलझ के रह के गए हैं रह गए हैं। यानी कि जितने भी रूल्स आपको पढ़ाए जाते हैं आप उस वक्त तो सॉल्व कर लेते हैं और जैसे ही वो जब एक पैराग्राफ फॉर्म में आते हैं फिर आप कंफ्यूज हो जाते हैं। अगर आपके साथ भी ऐसी समस्या है तो आप छोटी-छोटी स्टोरी को पढ़ा करें, इससे जो कॉन्सेप्ट है, जो, जो सारे कॉन्सेप्ट है ग्रामर्स के, जो सारे रूल्स हैं वो सभी क्लियर होंगे, आपकी अच्छी पकड़ बनेगी ग्रामर को लेकर के, साथ ही साथ English की प्रैक्टिस भी हो जाएगी। आप छोटी-छोटी English की स्टोरीज़ पढ़ा करें। मैं आपके साथ आज A greedy dog की स्टोरी शेयर कर रही हूँ, इससे English की वोकेबलरी भी इन्हेंस होगी और एक टाइम पर आपकी वोकेबलरी English की स्ट्रांग हो जाएगी। तो लेट अस स्टार्ट। आज हम लोग A greedy dog की स्टोरी समझेंगे, कौन सा टेंस इस्तेमाल हुआ है। तो A greedy dog, a greedy dog यानी कि आ मतलब एक, ग्रेडी डॉग मतलब, ग्रेडी मतलब लालची, डॉग मतलब कुत्ता, एक लालची कुत्ते की ये कहानी है। ओके, तो let us start. Once there lived a dog in a village. Once मतलब एक बार, देयर लिव्ड, यहाँ पे लिव नहीं है, यहाँ पे ईडी लगा है, यानी कि लिव्ड, लिव्ड मतलब रहता था, अ डॉग मतलब एक कुत्ता, आ लगा है यानी कि ए लगा है, यानी कि एक डॉग मतलब कुत्ता, एक कुत्ता रहता था, एक बार एक कुत्ता रहता था। इन मतलब अंदर, ए मतलब एक, विलेज मतलब गांव, यानी कि एक गांव में, एक गांव में एक कुत्ता रहता था। मीनिंग क्या हुआ? एक बार एक गांव में एक कुत्ता रहता था। ठीक है। वन डे एक दिन, he was very hungry. He मतलब वो, वॉज मतलब था, वेरी मतलब बहुत, हंग्री मतलब भूखा। एक दिन वो बहुत भूखा था। ही कुड नॉट, कुड कहाँ लगता है? देखिए कुड मतलब होता है सका, कैन मतलब होता है सकता, कुड हमेशा पास्ट टेंस में लगता है। ठीक है। ही कुड नॉट गेट मतलब पाना, एनीथिंग मतलब कुछ भी, टू ईट यानी कि वो कुछ भी खाने के लिए, टू ईट मतलब खाने के लिए, टू ईट यानी कि वो कुछ भी नहीं पा सका खाने के लिए। He went in search of food, वो वेंट लगा है यहाँ पे, देखिए गो की सेकेंड फॉर्म है, go went gone, second form है यानी कि पास्ट टेंस है। He went in search of food, वो खाने की तलाश में, सर्च मतलब तलाश, ऑफ फूड मतलब खाने की, फूड मतलब खाना, भोजन, ऑफ मतलब की, भोजन की तलाश में वो गया, वेंट मतलब गया। ठीक है। He went in search of food यानी कि वो खाने की तलाश में गया। ही सॉ आ, ही सॉ, देखिए यहाँ पे सी नहीं है, सॉ है, यानी कि पास्ट टेंस है। ही मतलब वो, सॉ मतलब देखा, ए मतलब एक, बॉचर्स मतलब होता है कसाई, एपोस्ट्रोफी एस लगा है यानी कि की, कसाई की दुकान, मतलब कि उसने एक कसाई की दुकान देखी। ठीक है।
He stole into his shop and took away a big piece of meat. Meat मतलब मांस, पीस ऑफ मीट यानी कि मांस का टुकड़ा, बिग मतलब बड़ा, ए मतलब एक, एक बड़ा मांस का टुकड़ा, टुक अवे मतलब हो जाता है दूर ले गया, अवे मतलब दूर, टुक अवे मतलब दूर ले गया। ही स्टोल, स्टोल मतलब चुराना, ठीक है। He stole into his shop यानी कि उसने उस, उसने उसकी शॉप से, इनटू जब लगता है जब बाहर से कोई अंदर जाए, into his shop and took away a big piece of meat यानी कि उसने उसकी शॉप से एक बड़ा मांस का टुकड़ा चुराया और वो दूर ले गया। He wanted to eat, he wanted मतलब चाहता था, ही वांटेड यानी कि वो चाहता था, टू ईट मतलब खाना, इट ऑल मतलब उससे पूरा, अलोंग मतलब अकेले ही, यानी कि वो चाहता था खाना उससे पूरा अकेले ही उस पीस के टुकड़े को। ही रेन अवे, यहाँ पे देखिए रन नहीं लिखा है, यहाँ पे रन की सेकेंड फॉर्म लगी है, आर ए एन लिखा है, यानी कि ये पास्ट टेंस है। ही रेन अवे, अवे यानी कि ही रेन अवे, रेन अवे मतलब हो गया भाग गया, वो भाग गया, ही मतलब वो, रेन अवे मतलब वो भाग गया, टूवर्ड्स द फॉरेस्ट, टूवर्ड्स मतलब तरफ, द फॉरेस्ट यानी कि जंगल की तरफ वो भाग गया। On the way there was a river, on the way यानी कि रास्ते में, देयर वॉज अ रिवर यानी कि देयर वॉज अ रिवर यानी कि एक नदी थी, रास्ते में एक नदी थी, वॉज है यानी कि थी, अ रिवर एक रिवर यानी कि एक नदी रास्ते में थी। He wanted to go to the other side of the river, he wanted to go यानी कि वो चाहता था, टू गो मतलब जाना, टू द अदर साइड यानी कि दूसरी तरफ, ऑफ द रिवर यानी कि नदी के दूसरी तरफ वो जाना चाहता था। व्हेन मतलब जब, he was crossing the bridge यानी कि जब वो उस पुल को, ब्रिज मतलब पुल को क्रॉस कर रहा था। व्हेन मतलब जब, ही मतलब वो, वॉज मतलब वॉज क्रॉसिंग मतलब ये पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस है, क्रॉसिंग मतलब जब वो उस ब्रिज को, ब्रिज मतलब पुल को जब वो क्रॉस कर रहा था, रहा था, ठीक है, यहाँ पे वॉज क्रॉसिंग यानी कि कर रहा था। He saw his own reflection, own मतलब अपना, रिफ्लेक्शन मतलब अपना ही उसने प्रतिबिंब जिसे कह सकते हैं इमेज, ठीक है, अपना ही उसने image, he saw his own reflection in the clear water, he saw यानी कि उसने देखा, यहाँ पे सी नहीं लिखा है, यहाँ पे है सॉ यानी कि उसने देखा, हिज मतलब अपना खुद का ही रिफ्लेक्शन यानी कि अपना खुद का ही उसने इमेज देखी, प्रतिबिंब देखी, इन द क्लियर वाटर यानी कि इन द क्लियर वाटर यानी कि साफ पानी में, रिवर के, रिवर के अंदर जो पानी था साफ पानी, उसमें उसने अपना खुद का ही रिफ्लेक्शन, अपना खुद का ही इमेज देखा। He thought that it was another dog with a big piece of meat, यानी कि ही थॉट, थॉट मतलब होता है सोचा, उसने सोचा कि दैट मतलब कि ये एक और कुत्ता है जिसके पास मांस का एक बड़ा टुकड़ा है।
He wanted to have, he wanted to have यानी कि वो चाहता था पाना, डैट पीस यानी कि वो पीस मीट का भी, ऑल्सो मतलब भी, ही मतलब वो, वांटेड मतलब चाहता था, ही वांटेड मतलब, ही मतलब वो, वांटेड मतलब चाहता था, टू हैव मतलब पाना, डैट मतलब वो, पीस मतलब टुकड़ा, ऑफ मतलब की, मीट मतलब मांस का, ऑल्सो मतलब भी, यानी कि वो चाहता था पाना वो टुकड़ा मांस का भी, ठीक है, यानी कि वो चाहता था पाना वो मांस का टुकड़ा भी। So he began to bark, begin यानी कि सो मतलब तो, ही बिगन टू बार्क यानी कि तो वो भौंकने लगा। As soon as he opened his mouth, his own piece of meat fell into the river. As soon as यानी कि जैसे ही, as soon as मतलब जैसे ही, he opened his mouth जैसे ही उसने अपना मुंह खोला, his own piece of meat fell मतलब गिरना, into the river यानी कि नदी में जो उसका खुद का पीस था मीट का जो, जो पकड़ा था वो नदी में गिर गया, यानी कि जैसे ही उसने अपना मुंह खोला उसका मांस का टुकड़ा नदी में गिर गया। He lost his own piece of meat यानी कि उसने अपना मांस का टुकड़ा खो दिया। ही लॉस्ट मतलब खो दिया, हिज मतलब अपना, ओन पीस ऑफ मीट यानी कि उसने अपना मांस का टुकड़ा खो दिया। ही वॉज वेरी सैड यानी कि वो बहुत दुखी था, एंड रिमेन्ड हंग्री और वो भूखा ही रहा। ठीक है, यहाँ पे मोरल यानी कि हमें इस स्टोरी से क्या न, क्या नैतिक सीख मिली। मोरल जो है वो ये है कि greed is a curse. Greed मतलब लालच, लालच एक अभिशाप है, कर्ज, कर्ज मतलब अभिशाप है, लालच एक अभिशाप है। वीडियो अच्छी लगी हो आपको, इससे हेल्प मिली हो अपनी English को इम्प्रूव करने में, तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा।